हेलो दोस्तों, ये है मधु और परी का घर। मधु और परी आज अपने घर में अकेली हैं, तो चलो देखते हैं हम आगे की स्टोरी।
दीदी दीदी मम्मा पापा कहाँ गए हैं और वो कब तक आएंगे घर?
मधु, मम्मा पापा मुझे बताकर नहीं गए हैं वो कहाँ गए हैं, पर मुझे लगता है मम्मा पापा कोई इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए बाहर गए हैं, शाम तक आ जाएंगे।
ओ अच्छा, मम्मा पापा शाम को आएंगे, पर मैं मम्मा को बहुत ही मिस कर रही हूँ।
हम्म, मैं भी बहुत मिस कर रही हूँ। अच्छा, तुम कुछ खाओगी?
नहीं नहीं दीदी, मैंने अभी खाना खाया है।
और तभी परी का फ़ोन बजना शुरू हो जाता है। ओ हेलो आरती, कैसी हो तुम? मैं ठीक हूँ परी। परी, मैंने तुमसे एक ज़रूरी बात करनी थी कि मैं चार पाँच दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ। ओ अच्छा, पर जाने से पहले मेरी असाइनमेंट दे देना, कल मैं उसको सबमिट करवाऊंगी। पर परी, मैंने उसी बात के लिए तुम्हें फ़ोन किया है कि तुम आ जाओ और अपनी असाइनमेंट ले जाओ, मैंने पैकिंग भी करनी है अभी। हम्म, चलो ठीक है, मैं आती हूँ पाँच मिनट में, तुम मेरी वेट करना, ठीक है, जाना मत। ओ अच्छा, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ।
मधु, मुझे जरूरी काम के लिए आरती के घर जाना है, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? नहीं नहीं दीदी, मैं नहीं जाऊंगी, आप जाओ।
चलो ठीक है, मैं अभी जाकर आती हूँ, तुम अपना ध्यान रखना और फ्रिज में से आइसक्रीम मत खाना। ये कहकर परी वहाँ से चली जाती है और तभी मधु के घर कोई अनजान आदमी आ जाता है।
हेलो, घर पे है कोई?
जी जी अंकल, मैं हूँ ना, मैं हूँ ना। क्या चाहिए अंकल आपको?
अरे बेटा, तुम घर पे अकेले हो, तुम्हारे मम्मा पापा कहाँ पर हैं?
अंकल अंकल मेरे मम्मा पापा बाहर गए हैं, क्या आपको कोई हेल्प चाहिए थी?
नहीं नहीं बेटा, मुझे तो कोई हेल्प नहीं चाहिए। वैसे तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए आइसक्रीम मंगवाई थी, मैं तो वही देने आया था।
क्या पापा ने मेरे लिए आइसक्रीम मंगवाई थी? अंकल अंकल दीजिए ना।
अच्छा ये लो आइसक्रीम।
वाह अंकल, ये तो आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी है, हम्म, बड़ी स्वाद है। हम्म। अरे अरे ये मुझे चक्कर क्यों आ रहे हैं? अरे अरे मेरा सिर क्यों घूम रहा है? अरे।
और फिर नशीली आइसक्रीम खाकर मधु गिर जाती है।
क्या बात है, बबली की बनाई आइसक्रीम तो बड़ी अच्छी निकली, बच्ची खाते ही नीचे गिर गई। बबली आजा अंदर, बच्ची गिर गई है।
अरे वाह, ये लड़की तो बड़ी जल्दी गिर गई। देखा बंटी, मेरी नशीली आइसक्रीम का कमाल, देखा पाँच मिनट में ही वो आइसक्रीम खाकर गिर गई। चल जल्दी से अपना काम करते हैं।
हाँ ठीक है ठीक है बबली, ज़्यादा भाव मत खा, मैं जाके कमरा साफ करता हूँ, तू जाके रसोई खाली कर दे, फटाफट खाली कर देंगे सब कुछ। ओ अरे क्या बात है भाई, इसका तो घर भरा पड़ा है, फटाफट खाली करता हूँ। आज तो लगता है जैकपॉट ही लग गया इनके घर पे आके। चलो अभी चल के देखते हैं बबली को क्या सामान मिला है। मुझे लगता है बबली को भी कुछ अच्छा ही मिला होगा।
अरे वाह, इतना सारा सामान, आज तो हमारी लॉटरी लग गई बंटी, लॉटरी। चलो अपना काम शुरू करती हूँ। अरे आज तो बहुत सारा सामान हाथ लग गया, चलो बंटी को दिखाती हूँ, वो खुश हो जाएगा। इतना सारा सामान, इससे तो हमारी जिंदगी कट जाएगी आराम से।
चलो इस बच्चे को भी ले चलते हैं, अच्छा दाम मिलेगा।
अरे बंटी ये क्या कर रहा है तू?
अरे बबली दिख नहीं रहा तुझे, बच्चे को बोरी में डाल रहा हूँ, इसे भी साथ ले चलेंगे।
अरे नहीं नहीं बंटी, हम घर का माल चोरी करते हैं, बच्चे नहीं।
बबली तू जा और जाके बाकी सारी चीज़ें देख। इस बच्ची को हम साथ लेके जा रहे हैं, इस बच्ची ने हमारी शक्लें देख ली है, अगर इसने पुलिस को हमारे बारे में बता दिया बड़ी देर जेल में रहना पड़ेगा बबली।
बात तो तुमने ठीक की बंटी, पर हम बच्चे चोर नहीं हैं, माल चोर हैं, माल चोर।
बबली तेरा दिमाग ना हमेशा आधे का आधा ही रहना है, तुझे मालूम नहीं है बच्चों का क्या दाम चल रहा है आज की डेट में। पता है इतना अच्छा दाम मिलेगा, ज़िंदगी सेट हो जाएगी ज़िंदगी अपनी। चल अभी चलते हैं, इससे पहले कोई हमें देख ले और पुलिस हमें उठा के अंदर कर दे।
बंटी तुमने सारा सामान अच्छे से बांध लिया है ना?
हाँ हाँ मैंने सारा सामान बांध लिया है और बच्ची के ऊपर डाल दिया है, इससे बच्ची नीचे दिखेगी भी नहीं।
अरे बंटी तेरा दिमाग घास चाटने गया है क्या? बच्ची मर जाएगी ऐसे तो।
अरे नहीं यार नहीं मरती वो, मैंने उसके मुंह की तरफ कुछ नहीं रखा है, उसके पैरों की तरफ दिखाया है। चल अब फटाफट चले यहाँ से।
ओ चल चल चले बंटी, आज तो अच्छा माल हाथ लग गया, जिंदगी अच्छे से कट जाएगी, मजा आएगा बहुत।
बबली आज तो अच्छा सामान मिल गया हमें, अच्छे से ढाबे लेके चल, बहुत भूख लगी है मुझे।
अरे देख देख बंटी, ये ढाबा बहुत ही अच्छा लग रहा है, चलो यहाँ पर चलते हैं।
हाँ बबली ये ढाबा बिल्कुल ठीक है, ऊपर से खाली भी है। बबली यार क्या ढाबा ढूंढा है तूने यार, जल्दी कर, मेरे तो पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। आइए आइए बाबूजी, हम आपको खाना खिलाता है। अरे बबली अभी किस सोच में पड़ गई तू, जल्दी से खाना ऑर्डर कर, चूहे भाग रहे हैं पेट में।
कुछ भी मंगा ले यार, बहुत भूख लगी है।
जनाब दो शाही पनीर, दो कढ़ाई पनीर, दो राजमा चावल और साथ में बटर वाली रोटी ले आओ फटाफट। ठीक है बाबूजी, अच्छे से तड़का लगा के देता हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा। अरे रामपाल कहाँ मर गया तू, यहाँ पर गेस्ट बैठे हैं, तू बाहर कहीं चला गया है, जल्दी से अंदर आ। आ गया आ गया साहब जी, खाना खा रहा था साहब जी, आ गया साहब जी। अरे साहब जी के कुछ लगते, तेरे को सारा दिन खाने के अलावा कुछ और भी काम है, कभी किसी को खिला भी दिया कर, देख उधर उनसे पूछ उनको क्या चाहिए।
अरे बंटी बड़ा अच्छा माल हाथ लग गया, पूरी ज़िंदगी ऐश करेंगे और आराम से खाएंगे, ज़िंदगी अच्छी कटेगी।
हाँ बबली आज तो माल बड़ा ही अच्छा मिला, और जो लड़की का दाव मिल गया ना, उससे अपनी तो ज़िंदगी सेट हो जानी है। साहब जी साहब जी, गिलास इधर रख दूँ या मंजे पे रख दूँ साहब जी?
हाँ हाँ बहादुर, मंजे पे रख दे, अभी हम गोद में लेके थोड़ा ना खाएंगे, वहाँ रख इसको फटाफट।
ठीक है साहब जी, इधर रख दिया मैंने।
अय्यो रामा, आज तो इधर खाना खा के बहुत मजा आ ही गया, अपना तो पेट अच्छे से भर गया राम। अय्यर जब भी इधर आएगा इसी ढाबे पे खाना खाएगा।
आ, आ, अरे ये क्या है? अरे अरे बचाओ मुझे, बचाओ, ये मेरे ऊपर क्या है? बचाओ, कोई है, कोई है, मुझे बचाओ।
अय्यो रामा, ये बात किधर से आ रहा है रामा? अरे रामा तुम नीचे आ गया क्या? अरे ये क्या, ये इधर कुछ हिल रहा है। अरे देवा और देवा, इधर तो कुछ लग रहा है मेरे को। अरे बच्चा इधर बच्चा, जल्दी से इसको निकालता हूँ, कहीं बच्चा मर ना जाए रामा। अय्यो रामा। अरे बेबी तुम यहाँ क्या करती?
अरे मुझको मारना मत, मारना मत, जो लेना है ले लो, पर मुझे मारना मत आप।
अय्यो बेबी हम तुमको नहीं मारता, तुम बताओ तुम यहाँ क्या करती? तुम इस बोरी के नीचे किससे छुपती, कहाँ भागती तुम?
अंकल अंकल मुझे कुछ नहीं पता, मेरे घर एक अंकल आए थे, मुझे लगता है वही मुझे लेकर आए हैं। अंकल अंकल प्लीज मुझे बचा लीजिए, आप ऐसा कीजिए आप पुलिस को कॉल कीजिए प्लीज अंकल।
अय्यो रामा, बच्चे को कोई उठा के लाया? बच्चे तुम्हें कौन उठा के लाया?
अंकल अंकल वो जो अंकल बैठे हैं ना, वो मुझे लेकर आए हैं, वो मेरे घर पर आए थे और मुझे आइसक्रीम खिलाई, फिर मुझे पता नहीं क्या हो गया। प्लीज अंकल मुझे बचाइए ना, पापा को बुलाओ।
अय्यो बेबी तुम बिल्कुल नहीं घबराता, हम इधर हैं ना, हम पुलिस को फ़ोन करता, इनको अंदर करवाता। अय्यो रामा पुलिस, मैं अय्यर बोलता, हाँ इधर पंजाबी ढाबे के बाहर से बोलता, ये लोग बच्ची को किडनैप करके कहीं लेके जाता। हाँ जल्द तुम जल्दी से इधर आता ना, ये लोग अंदर खाना खाता, जल्दी से आता, इनको उठाता। अय्यो बेबी तुम नहीं घबराता, पुलिस आता।
अंकल अंकल आप मेरे मम्मा पापा को भी फोन कीजिए ना।
ठीक है बेबी नंबर देता, हम फ़ोन मिलाता।
अंकल उनका नंबर है triple two triple six triple five triple two.
अय्यो बेबी तुम अपना नाम बताता।
Madhu.
अय्यो रामा हेलो, मैं अय्यर बोलता, तुम्हारी बच्ची मधु इधर पंजाबी ढाबे के बाहर लोग इसको उठा के लाता, मैं इसको बचाता, तुम आके इसको लेके जाता। अय्यो रामा जल्दी आता ना भाई, जल्दी आता।
बंटी मुझे पुलिस की गाड़ी की आवाज़ लग रही है।
फिर क्या हुआ बबली, यहाँ से पुलिस निकलती रहती है।
अरे बंटी पुलिस तो हमारी तरफ आ रही है, भाग बंटी भाग। और तभी वो दोनों पुलिस की गाड़ी की आवाज़ सुनकर भाग जाते हैं।
यहाँ पर पुलिस को फ़ोन किसने किया? अय्यो रामा, मैं अय्यर तुमको फ़ोन मिलाया, मगर तुम सायरन मार के आया, वो लोग भाग गई। ओ वो लोग भाग गए, मगर कोई बात नहीं, मैंने कंट्रोल रूम में फ़ोन कर दें, हम उसे पकड़ लेंगे। हे भगवान, मेरी बच्ची पता नहीं यहाँ कैसे आ गई। अरे अरे आप कौन हैं? ऑफिसर ऑफिसर ये मेरी बच्ची है।
पापा पापा आप आ गए। पापा मैं बहुत डर गई थी, बहुत।
और इस तरह एक अनजान आदमी की मदद से मधु बच जाती है। तो दोस्तों आज की कहानी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.